गुड मॉर्निंग Friends, स्वागत है आपका अपने चैनल न्यू फॉर्म updates पर। दोस्तों, अगर आप दसवीं पास हैं या आपने ITI किया है या इंटर किया है या ग्रेजुएशन किया है, कुछ भी अगर किया है अगर आपने, और आप चाहते हैं कि हम ट्रेनिंग कर लें ताकि हमको कहीं अच्छी जॉब मिल जाए मेरे एक्सपीरियंस के आधार पर, तो दोस्तों आप अभी बिल्कुल सही जगह पे हैं। दोस्तों हम बात कर रहे हैं apprenticeship इंडिया की वेबसाइट, जो ये है apprenticeship मेला। यहाँ पर देख सकते हैं कई तरह की हमें यहाँ पर जो है कंपनियाँ आती रहती हैं, अपनी वैकेंसी निकालती है और इस वैकेंसी के थ्रू युवाओं को जो है ट्रेनिंग दी जाती है। दोस्तों चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो या चाहे वो सरकारी कंपनी हो, दोनों कंपनियां यहाँ पर युवाओं को कहती हैं कि आप अपना Registration करें, Registration करने के बाद अपना प्रोफाइल 100% कंप्लीट करें। तो दोस्तों अगर आपको जल्द से जल्द नौकरी लेनी है किसी ट्रेनिंग करने के बाद, क्योंकि दोस्तों बिना ट्रेनिंग किए हुए कहीं भी आप जाएंगे तो फ्रेशर के तौर पर आपको ट्रीट किया जाएगा, आपको सैलरी उतनी नहीं मिल पाएगी शुरुआत में जितनी आपको चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले यही होता है बेटर कि आप जो है ट्रेनिंग कर लें। ट्रेनिंग के बाद तो ट्रेनिंग करने के लिए आपको यहाँ पर आपको अपना Registration करना होगा और Registration करने के बाद अपना प्रोफाइल 100% कंप्लीट करना होगा। देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पर Registration भी किया है और Registration करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल जो है 100% कंप्लीट भी आपको यहाँ पर देख सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर प्रोफाइल ये पूरा है, ये प्रोफाइल है और प्रोफाइल में देखिए यहाँ पर 100% कंप्लीट है प्रोफाइल। तो दोस्तों आज हम यहाँ पर Registration करेंगे। Registration करने के बाद आपको दिखाएंगे कि कैसे आपको प्रोफाइल 100% कंप्लीट करना है बिल्कुल ही आसान तरीके से, बिना एकदम देरी किए हुए। दोस्तों तो चलिए बढ़िया से हम आपको सिखाएंगे कि आपको कैसे आपको 100% प्रोफाइल कंप्लीट करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Friends आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा जो कि बेहद ज़रूरी है। अगर आप किसी सरकारी कंपनी से ट्रेनिंग करना चाहते हैं, apprenticeship ट्रेनिंग, ताकि आपको आपके हाथ में हुनर हो, तो देखिए सरकारी कंपनी कैसे यहाँ पर आपसे मांगती है। यहाँ पर देख सकते हैं आप एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो कि भारत सरकार की कंपनी है, यहाँ पर कई नामों से apprenticeship portal को जाना जाता है, जैसे कि RDAT web portal, जो कि देखिए apprenticeship India dot O R G लिखा हुआ है। इसी तरह से देख सकते हैं यहाँ पर NAPS portal पर कहा जाएगा कि आपने RDAT portal पर Registration और प्रोफाइल 100% कंप्लीट किया है कि नहीं, या NAPS portal पर प्रोफाइल 100% कंप्लीट किया है कि नहीं, तो इस तरह से आपसे कहा जाएगा। तो ऐसा जब कहा जाए तो समझ जाइएगा कि इसी वेबसाइट की बात हो रही है। ठीक है Friends, तो चलिए अब आगे चलते हैं। सीधा हम, हम लोग सबसे पहले रजिस्टर कर लेते हैं। Registration करने के लिए Friends यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको कैंडिडेट के रूप में Registration करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक पेज खुलेगा। देखिए यहाँ पर पेज खुल गया है। यहाँ पर दिया हुआ है कैंडिडेट Registration। अगर Friends आपने ITI किया है तो यहाँ पर टिक लगाएंगे। टिक लगाने के बाद आपको ITI का रोल नंबर पूछा जाएगा। ठीक है, अगर आपने ITI किया है तो आगे चलते हैं। यहाँ पर आपको नंबर, यहाँ देखिए यहाँ पर नाम भरना है आपको, यहाँ पर फादर्स नेम भरना है, फिर यहाँ पर रिलेशनशिप देना है। मैं सब कुछ भर देता हूँ, भरने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो अब देखिए Friends मैंने यहाँ सब कुछ भर लिया है। ठीक है, यहाँ पर अपना नाम दे दीजिएगा आप अपना। उसके बाद यहाँ पर अपना फादर्स नेम दे दीजिएगा। अगर फादर्स फादर्स नेम देना चाहते हैं तो फादर्स नेम दीजिएगा, मदर्स नेम देना चाहते हैं मदर्स नेम देने दे दीजिएगा। अगर अपनी वाइफ का नाम देना चाहते हैं तो वाइफ का दे दीजिएगा। जिनके हस्बैंड है वो अपने हस्बैंड का भी नाम दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर रिलेशनशिप, यहाँ पर मैंने फादर्स नेम दे दिया है, रिलेशनशिप में अपना फादर चुन लिया है। उसके बाद अपना यहाँ डेट ऑफ बर्थ भर दीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक मोबाइल नंबर दे लीजिएगा। यहाँ पर जितने मोबाइल नंबर है फ्रेंड्स वो डमी है, मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मोबाइल नंबर दे दीजिएगा। यहाँ पर अपना ये जो मोबाइल नंबर यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स स्टार मार्क है। अब जो है लॉगिन करने के लिए आपको ओटीपी पहले भेजा जाएगा, इसलिए वही यहाँ पर मोबाइल नंबर दीजिएगा जो आपका परमानेंट हो, एकदम परमानेंट ही देना है फ्रेंड्स, आपको याद रखिएगा, मैंने आपको याद दिला दिया है क्योंकि ओटीपी भेजा जाएगा। जैसे ही लॉगिन कीजिएगा आप तो आपको सबसे पहले ओटीपी भेजा जाएगा आपके मोबाइल पर, तभी आप लॉगिन कर पाइएगा। आगे यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स एक अल्टरनेट दे दीजिएगा नंबर। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर अपना ईमेल आईडी दे दीजिएगा। ईमेल आईडी जो जैसे आपका स्मॉल में है तो जैसे है वैसे ही भरिएगा, क्योंकि ईमेल आईडी पर आपको एक्टिवेशन लिंक भेजा जाएगा। जैसे ही मैं Registration करूंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा ईमेल आईडी पर Registration करने के लिए, आपका एक्टिवेट करने के लिए लिंक भेजा जाएगा उसी पर, ईमेल आईडी पर ही, इसलिए परमानेंट ईमेल आईडी भी दीजिएगा। फिर यहाँ पर ईमेल आईडी को कंफर्म कर दीजिएगा, जो यहाँ पर डाला है आपने वही यहाँ पर डालना है। उसके बाद एक पासवर्ड चुन लीजिएगा। पासवर्ड आपको जो है फ्रेंड्स चुनने के बाद यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड करना है और पासवर्ड कुछ ऐसा चुनिएगा जैसे मैं आपको डमी दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं एक कैपिटल, फिर स्मॉल, फिर यहाँ पर डिजिट रखिएगा और फिर कुछ यहाँ पर दे दीजिएगा जैसे डॉलर हो, हैश हो, जो भी हो यहाँ पर आप दे सकते हैं। फिर यहाँ पर फ्रेंड्स करने के बाद आपको यहाँ पर टिक लगाना है। टिक लगाने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक कीजिएगा तब आपको आपके ईमेल आईडी पर कुछ ऐसा देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपके ईमेल आईडी पर कुछ ऐसा आएगा। यहाँ पर आने के बाद आपका यहाँ पर Registration दिया रहेगा, आपका नाम दिया रहेगा और यहाँ से आपको कहा जाएगा कि यहाँ से आप एक्टिवेट कीजिए, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर टाइम जो है सब कुछ दिया रहेगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स एक्टिवेशन हो जाएगा और आपका Registration कंप्लीट हो जाएगा, आपको मैसेज भी तुरंत आएगा। तो फ्रेंड्स चलिए हमारा अब आगे चलते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हमने अपना एक्टिवेट कर लिया है अकाउंट, ईमेल आईडी खोल करके अपना अकाउंट यहाँ से एक्टिवेट कर लिया है। और जो यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने जो यहाँ पर दिया था, यहाँ पर यहाँ पर अपना ईमेल आईडी दिया था, वही ईमेल आईडी अब हमको लॉगिन में इस्तेमाल करना है और यही पासवर्ड हमको जो हमने दिया था, लिखा था, आपने अपना पासवर्ड आपको फ्रेंड्स लिख लेना है कहीं कागज पर और हम हमेशा उसका यूज करना है। तो चलिए अब फ्रेंड्स हम सीधा चलते हैं लॉगिन पर। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं इस पेज का मैं लिंक दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, यहाँ से आप डायरेक्ट Registration कर सकते हैं और लॉगिन भी कर सकते हैं अकाउंट एक्टिवेट करने के बाद। फ्रेंड्स अब हम चलते हैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करते हैं। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड खुलेगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना ईमेल आईडी जो आपने भरा था उसको यहाँ पर ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर पासवर्ड डालना है जो आपने पासवर्ड बनाया था। फिर फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद ये आपके नंबर पर भेजा जाएगा friends OTP, six digit ओटीपी भेजा जाएगा। मैं आपको पहले ही बताया था कि आपका जो है ओटीपी के बिना आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर ओटीपी डालना है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल लिया है। ओटीपी डालने के बाद आप वेरीफाई पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर जैसे ही वेरीफाई पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका कुछ इस तरह का डैशबोर्ड खुलेगा। इस तरह के डैशबोर्ड में देख सकते हैं यहाँ पर आपका कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है, एप्लीकेशन लिखा हुआ है, इन्विटेशन रिसीव्ड लिखा हुआ है। ये तीनों चीज क्या होती है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक वैकेंसी आई हुई थी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से, यहाँ पर समझाया गया था। यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड्स, कहा जा रहा है candidate dashboard, contract, application, invitation received. ये क्या होता है? इन्विटेशन रिसीव्ड मतलब some companies screen your profile. कुछ कंपनी जो है आपकी प्रोफाइल को देखती है जो आपने भरा है, 100% कंप्लीट किया है। उसके बाद क्या करती है, they feel you are fit for the opportunity. वो उनको महसूस होता है कि आप जो है अपॉर्चुनिटी के लिए उपयुक्त हैं, तो वो आपको इन्विटेशन भेजती है और आपको इन्विटेशन यहाँ पर इस बॉक्स में दिखाई देगा। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको इसको ओपन करने के बाद फिर फ्रेंड्स यहाँ पर आते हैं एप्लीकेशन क्या होता है। एप्लीकेशन यहाँ पर है this this section list the number of apprenticeship opportunity you had applied to. ये सेक्शन जो है आपको बताएगा कि कितने apprenticeship आपने अपॉर्चुनिटी जो है उसके लिए अप्लाई किया है। अब यहाँ पर देख लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट क्या है। कॉन्ट्रैक्ट फ्रेंड्स यहाँ पर है this section will show the contract you have signed with the company. ये सेक्शन बताएगा कि जो आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है कंपनी के साथ उसमें। उसके बाद है यहाँ पर multiple companies can send you contract. कई कंपनीज आपको जो है कॉन्ट्रैक्ट भेज सकती हैं कि आप आइए ज्वाइन कीजिए। However you will only be able to accept one. हालांकि आप सिर्फ एक ही को एक्सेप्ट करेंगे, एक से ज्यादा आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। एक ही में आप apprenticeship कंप्लीट करेंगे अपना। चलिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आपने हमने आपको समझा दिया है। अब आगे चलते हैं। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको प्रोफाइल पर आपने क्योंकि अभी तक प्रोफाइल अपना 100% कंप्लीट नहीं किया है, चलिए अब आप यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का आपका प्रोफाइल खुलेगा। यहाँ पर मैं सब कुछ भर के आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स आगे जाने से पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि 100% प्रोफाइल कंप्लीट में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। चलिए देख लीजिए। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फोटो लगाना है। मैं आपको सब चीज़ भर के दिखाऊंगा कहाँ पर से फोटो लगता है। उसके बाद यहाँ पर आपका ईमेल आईडी होगा, उसके बाद आपका कब से आप एक्टिव है वो होगा, आपका स्टेट होगा और आपका जिले का नाम होगा, जनपद का नाम होगा। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड अबाउट मी, इसमें एडिट करना है। एडिट करने के बाद यहाँ जितने भी डिटेल्स देख रहे हैं आप वो सभी डिटेल्स जो है यहाँ एडिट करने के बाद ही वो फिलअप होंगे। यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके बाद date of birth, email, alternate phone number, दिव्यांग रिलेशनशिप, गार्जियनशिप जो है, अदर प्रूफ, जितने भी प्रूफ हैं वो सब। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नाम होगा, आपका जेंडर होगा, उसके बाद फ़ोन नंबर होगा, आपका कैटेगरी होगी S C S T O B C में, ओ बी सी या जनरल में से, उसके बाद फादर्स नेम, उसके बाद मदर्स नेम, उसके बाद यहाँ पर आपका सिग्नेचर, अगर आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका सिग्नेचर दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट प्रूफ जो आपने दिया है वो यहाँ सब सब कुछ होगा। फिर आगे चलते हैं, यहाँ पर फ्रेंड्स दिखा देते हैं आपको क्या क्या चीज़, यहाँ सभी डमी चीज़ है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस में यहाँ आपको होगा, यहाँ पर सिटी यहाँ है। उसके बाद एजुकेशन में जो है आपको सब मैं फिल करके दिखाऊंगा। प्रेफरेंस डालना है, प्रेफरेंस में आपको ये सब डालना है, तभी आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगा। फिर यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन, आधार यहाँ पर सक्सेसफुली वेरीफाइड दिखा रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ पर एक बॉक्स आएगा, अब बॉक्स में जो है आपको आधार नंबर डालना है और उसके बाद यहाँ से वो खुद ब खुद जो है क्लिक करिएगा तो सक्सेसफुली जो है वेरीफाई हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले अब हम कर लेते हैं, यहाँ पर एडिट करते हैं।
एडिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम आ गए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, सबसे पहले यहाँ पर आप अपना नाम डालेंगे, उसके बाद आपका ईमेल यहाँ लाएगा, उसके बाद आपने जो है यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, वो मोबाइल नंबर यहाँ जो डालिएगा फ्रेंड्स स्टार मार्क में, वो परमानेंट मोबाइल नंबर होना चाहिए क्योंकि इसी पर ओटीपी आपका आएगा। यहाँ पर फिर अल्टरनेट नंबर है, अल्टरनेट नंबर देना है आपको। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो है जेंडर यहाँ पर चुनना है आपको। उसके बाद अगर आप दिव्यांग हैं तो यस करेंगे और नहीं है तो नो करेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो है आपका पहले से लिया जा चुका होगा। उसके बाद बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में कहा रहा है फ्रेंड्स कि please upload valid proof of your date of birth, it could be your Aadhaar, PAN, tenth passing certificate और एनी अदर डॉक्यूमेंट। मतलब या तो आधार डालिए या पैन नंबर डालिए या टेंथ पासिंग का जो सर्टिफिकेट है वो भी डाल सकते हैं आप। और साइज जो है चार एम बी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। यहाँ से आपको क्लिक करके आपको डालना है जो भी है आपका, यहाँ पर आप देख सकते हैं डाल दीजिएगा आप। यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर आपको आगे चलना है। आगे चलने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अपना फादर्स नेम डाल दीजिएगा। उसके बाद रिलेशनशिप में यहाँ पर आप फादर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर फिर से आपको फादर्स नेम डालना है, उसके बाद मदर्स नेम डालना है। उसके बाद आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में क्या क्या डाल सकते हैं आप, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या अदर्स। मैंने अदर्स यहाँ सेलेक्ट किया है और वोटर कार्ड यहाँ लिख दिया है। वोटर कार्ड का जो है प्रूफ यहाँ पर जो है पीडीएफ में वो आपको अपलोड करना है, चार एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर वोटर कार्ड का नंबर आपको दे देना है। आगे चलते हैं फिर फ्रेंड्स, यहाँ पर अपना जो स्टेट से आप बिलोंग करते हैं स्टेट का नाम लिखिएगा। यहाँ पर फिर स्टेट के लिए आपका जो है निवास प्रमाण पत्र आपके पास है तो उसको यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। फिर आगे चलेंगे, यहाँ पर आपका जो कैटेगरी है S C, S T, O B C, general जो भी है यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। फिर अपना शहर का नाम लिखिएगा। उसके बाद जो आपका एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर दे दीजिएगा। फिर यहाँ स्टेट दीजिएगा, फिर यहाँ अपना डिस्ट्रिक्ट दे दीजिएगा। फिर यहाँ पर अपना पिन कोड भर दीजिएगा और यहाँ पर अपना सिग्नेचर अपलोड कर दीजिएगा। सिग्नेचर जा करके अपलोड कर दीजिएगा, जो भी आपका सिग्नेचर होगा। यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया है, देख सकते हैं डमी सिग्नेचर है। फिर यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो प्रोफाइल पिक्चर वहाँ जो देख रहे थे आप, यहीं से आपका अपलोड होगा। यहाँ से आप प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पर चूज फाइल में जाइएगा और आप यहाँ से चुन करके प्रोफाइल पिक्चर जो है अपलोड कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर फ्रेंड्स जो है आपको अबाउट मी में लिखना है। ये फ्रेंड्स जब तक आप नहीं लिखेंगे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इसको लिखते नहीं है और सोचने लगते हैं कि मेरा कंप्लीट क्यों नहीं हुआ, मेरा हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं कंप्लीट हो रहा है। आपको बता दो फ्रेंड्स कि आपको यहाँ लिखना है, आप लिखिएगा जरूर। यहाँ आप लिख सकते हैं जैसे मैंने लिखा है उसको भी लिख सकते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको अपडेट पर क्लिक कर देना है। अपडेट पर क्लिक करने के बाद आपका अपडेटेड सक्सेसफुली यहाँ पर दिखाएगा। अब आगे चलेंगे फ्रेंड्स, आगे चलते हैं हम सीधा। आगे यहाँ पर हमको अपना ऐड एजुकेशन वाले सेक्शन में आना है, एजुकेशन को जो है ऐड करना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर डायरेक्ट आप यहाँ पर पहुंच करके ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन चुनिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए कौन कौन से ऑप्शन है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में फिफ्थ सिक्स से लेकर के ITI twelve सब कुछ है, ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट सब कुछ है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी भी है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन सी चीजें हैं और मैं आपको भरा हुआ दिखाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। पहले आप ये देख लीजिए, ये हो गया। चलिए फ्रेंड्स बैक में आते हैं। अब बैक में आने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स ये सब यहाँ से आप कर सकते थे, अब यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ चलिए यहाँ पर क्लिक करेंगे। ऐसे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो आपने भरा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन आ जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पर ITI भर दीजिएगा आप। ITI भरने के बाद N C B T S C B T जो भी है वहाँ भर दीजिएगा। फिर फीटर आप लिख दीजिएगा, फीटर जो ट्रेड है आपका वो लिख दीजिएगा। फिर अपना इंस्टीट्यूट का नाम लिखिएगा, फिर आपके जितने मार्क्स आए हैं वो लिख दीजिएगा यहाँ पर। फिर टोटल मार्क्स लिखिएगा, फिर परसेंटेज यहाँ पर लिख दीजिएगा और स्टार्ट डेट कब आपने स्टार्ट किया था उसका लिख दीजिएगा, जितना पॉसिबल हो एक्यूरेट वो लिख सकते हैं। और कब एंड हुआ था वो आपके सर्टिफिकेट पर लिखा होगा, उसको देख करके आप लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पर वो डॉक्यूमेंट अपना जो है मार्कशीट या सर्टिफिकेट जो भी है आपका अपलोड कर दीजिएगा। यहाँ पर आकर के यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर आकर क्लिक कर दीजिएगा, अपलोड कर दीजिएगा और यहाँ पर फिर अपडेट कर दीजिएगा इस तरह से। तो ये हो गया आपका फ्रेंड्स। इसी तरह से आपको सबको अपडेट करते जाना है, अपलोड करते जाना। आगे चलते हैं फ्रेंड्स। अब आगे जाने के बाद यहाँ पर आपको इस प्रेफरेंस में, प्रेफरेंस में चूंकि हमने यहाँ फीटर डाला था, इसी तरह से देख सकते हैं फ्रेंड्स जितने भी है क्वालिफिकेशन, सब क्वालिफिकेशन आप डाल सकते हैं। आपने अगर कंप्यूटर किया है तो कंप्यूटर भी आप यहाँ से जा करके डाल सकते हैं, सारा एंट्री आप वहाँ से कर सकते हैं। फिर ग्रेजुएशन किया है तो वो भी मैं दिखा देता हूँ। चलिए आप यहाँ पर देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आइए, एडिट कर लिया मैंने। एडिट करने के बाद यहाँ पर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिर क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट चुनेंगे। ग्रेजुएट चुनने के बाद फिर आपका कैटेगरी में बीएससी, बीकॉम जो भी है उसको चुन लेंगे। उसके बाद स्पेशलाइजेशन में कुछ यहाँ पर नहीं है। आगे चलते हैं, यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम, अगर जिस कॉलेज से आपने पढ़ा है उस कॉलेज का नाम देना है। फिर आपके जितने मार्क्स आए हैं वो देना है। फिर टोटल मार्क्स जितने मार्क्स के थे वो देना है। फिर परसेंटेज यहाँ पर देना है। कब आपने जो है ज्वाइन किया था, कब स्टार्ट हुआ था वो देना है। उसके बाद यहाँ एंड डेट जो है वो देना है। फिर आपने जो है मार्कशीट यहाँ से जाइएगा और अपना ग्रेजुएशन का मार्कशीट चुन करके यहाँ पर डाल दीजिएगा। डालने के बाद फिर अपडेट कर दीजिएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप सब कुछ आराम से, बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आगे फ्रेंड्स यहाँ पर कीवर्ड्स है, प्रेफरेंस में यहाँ पर कीवर्ड्स है, यहाँ पर एडिट करना है आपको। क्योंकि मैंने फीटर किया है तो फीटर में यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, फीटर वहाँ पर मैंने डाला था, इसलिए यहाँ पर कीवर्ड्स, कीवर्ड्स में क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए आप जैसे कि यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक, क्लिक करने के बाद आपको F I double T E R fitter लिखना है। यहाँ पर आपको फीटर मैकेनिकल जो भी है कीवर्ड्स जरूर देना है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको याद रखिएगा। फीटर, फीटर यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया, मैकेनिकल असेंबली यहाँ पर सेलेक्ट किया, फिर अपडेट कर दिया। इस तरह से देखिए प्रेफरेंस अपडेटेड सक्सेसफुली। आगे चलते हैं फ्रेंड्स। आगे चलने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप आधार वेरिफिकेशन के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि यहाँ पर एक बॉक्स आएगा और वहाँ पर अपना आधार नंबर डालिएगा और वो ऑटोमेटिकली सेल्फ वेरीफाई हो जाएगा। इस पेज पर फ्रेंड्स हमने सब कुछ भर लिया है, देख सकते हैं आप इस पेज पर मैंने सब कुछ भर लिया है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हम लोग को चलना है सीधा इसके पीछे की तरफ, बैक चलना है। अब यहाँ से अभी हम लोग प्रोफाइल पे हैं। अब यहाँ पर बैक जाने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, डैशबोर्ड में जाएंगे हम। डैशबोर्ड में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे नीचे आना है। यहाँ पर बैंक डिटेल्स है। बैंक डिटेल्स में फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर बैंक के आपके सारे डिटेल्स दिए हुए हैं। यहाँ बैंक डिटेल्स इसलिए भरना जरूरी है फ्रेंड्स क्योंकि जैसे ही आप apprenticeship अपना जो है किसी कंपनी में ज्वाइन कीजिएगा तो सारे डिटेल्स ये जो आप भरेंगे उन्हीं पर जो है आपका पैसा आएगा, सैलरी आएगी। यहाँ पर आपको जो फ्रेंड्स अपना अकाउंट नंबर दे देना है, जो भी है आपका अकाउंट नंबर, सेविंग्स अकाउंट है तो सेविंग, करंट अकाउंट है तो करंट, जो भी है आपका यहाँ पर दे दीजिएगा। उसके बाद I F S C code जो है पासबुक से देख लीजिएगा, वो डाल दीजिएगा। उसके बाद बैंक का नाम डाल दीजिएगा। डालने के बाद अपना यहाँ पर अपडेट पर क्लिक कर दीजिएगा, बैंक डिटेल्स अपडेट हो जाएगा। बस फ्रेंड इतना ही आपको करना है और आपका प्रोफाइल 100% का भी प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगा। और अप्लाई करने के लिए, किसी जॉब के अप्लाई करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होता है। उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना बना दूंगा, जैसे जैसे वैकेंसी आपको दिखाते जाऊंगा। हमेशा इस चैनल पर वैकेंसी आते ही रहती है फ्रेंड्स, नई नई, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, चाहे अदर डिपार्टमेंट्स हो, इस चैनल पर जो है फ्रेंड्स आपको हमेशा नई नई वैकेंसी मिलती रहेगी। एडमिट कार्ड की जानकारी मिलेगी, आंसर की की जानकारी मिलेगी। जाने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दो अभी बहुत मेजर वैकेंसी आई हुई है। एक देख सकते हैं आप ईस्टर्न रेलवे में, यहाँ पर ईस्टर्न रेलवे में वैकेंसी आई हुई है फ्रेंड्स, इसकी मैंने भी वीडियो बनाई थी। यहाँ पर देख सकते हैं आप ईस्टर्न रेलवे की बम्पर वैकेंसी इकतीस सौ पंद्रह पोस्ट है। साथ साथ ई सी I L में भी वैकेंसी आई हुई है। दोनों वीडियो का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, साथ साथ ऊपर भी फ्लैश हो रही होंगी। साथ साथ ये देख सकते हैं इंडियन ऑयल में भी apprenticeship की वैकेंसी आई हुई है। तो फ्रेंड्स अब दीजिए हमें इजाजत, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए वैकेंसी के साथ। जय हिंद।